अस्सलामुअलैकुम, this is Shahzeb and you are watching Zaibi Tech. तो कैसे हैं आप सब, let me know in the comment section. तो यहाँ पे Xiaomi ने रिसेंटली ही लॉन्च किया है Mi 10T को और इसकी जो प्राइस रखी गई है काफ़ी अग्रेसिव रखी गई है। अब इसी तरह Xiaomi launch करने जा रहा है एक और न्यू स्मार्टफोन पाकिस्तानी मार्केट के अंदर ही Mi 10T series का ही। तो यहाँ पे मे बी लाइटर वेरिएंट भी हो सकता है, इसका प्रो वेरिएंट भी हो सकता है। और जो Mi 10T Lite है उसकी मैंने वीडियो बना दी है, आपको आई बटन पे या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। अब यहाँ पे मैं बात करूँगा Mi 10T Pro के बारे में, क्योंकि Mi 10T series है उसके अंदर हमें लाइटर वेरिएंट भी देखने को मिलेगा और प्रो वेरिएंट भी देखने को मिलेगा। सीरीज़ का मतलब भी यही है कि उसके तीन स्मार्टफोन होते हैं। तो यहाँ पे Mi 10T Pro को भी पाकिस्तान के अंदर लॉन्च किया जाएगा। तो आज की वीडियो कंप्लीट उसी के बारे में होने वाली है। यहाँ पे इसके अंदर क्या क्या स्पेसिफिकेशंस देखने को मिल जाती हैं और इसके अंदर हमें एक माइनर सा डिफरेंस ही देखने को मिलता है। माइनर तो नहीं कर सकते लेकिन एक डिफरेंस देखने को मिल जाता है। बाकी ओवरऑल Mi 10T जैसा ही हमें ये देखने को मिलेगा Mi 10T Pro। तो कंप्लीट इसी के बारे में वीडियो होने वाली है। इसको कब तक लॉन्च कर दिया जाएगा और इसकी जो प्राइस है वो क्या है, तो अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं, मुझे पहली दफ़ा देख रहे हैं तो चैनल को Subscribe कर देना और साथ ही बेल आइकन को दबा देना ताकि जब भी कोई इस तरह की न्यू वीडियो आए आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। सबसे पहले यहाँ पे बात कर लीजिए इसके डिज़ाइन की। तो डिज़ाइन हमें इसका सेम देखने को मिलेगा Mi 10T जैसे ही। बैक साइड पे राउंड रेक्टेंगल शेप में कैमरा मॉड्यूल देखने को मिलेगा। क्वाड कैमरा सेटअप जैसा देखने को मिलता है, लेकिन ट्रिपल कैमरा सेटअप है बैक साइड पे। और बैक साइड पर ही हमें जो MI की ब्रांडिंग है लेफ्ट साइड पे, नीचे वाली साइड पे वो देखने को मिल जाएगी। और इसकी जो बैक है वो हमें गोरिल्ला ग्लास 5 से प्रोटेक्टेड देखने को मिलेगी, यानी कि बैक साइड पे गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगी। और इसके जो कैमरा मॉड्यूल है उसके अंदर जो लेंसेज है उसके अंदर भी गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। फ्रंट की बात कर लीजिए तो फ्रंट साइड पे वही पंच होल देखने को मिल जाएगा लेफ्ट साइड पे, जो कि छोटा सा है। और डिस्प्ले की बात कर लीजिए तो इसके अंदर हमें 6.67 इंच का वही डिस्प्ले देखने को मिलेगा, 1080p display है और 144 हर्ट्ज़ के साथ देखने को मिलेगा। और ये अडॉप्टिव डिस्प्ले रिफ्रेश रेट है, यानी कि जैसा आप यूज़ करेंगे उसी हिसाब से स्विच कर देगा रिफ्रेश रेट को, ताकि जो बैटरी है वो ज़्यादा कंज्यूम ना हो। और जो फ्रंट साइड है वहाँ पे भी गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी। तो डिस्प्ले सारा ही सेम हमें वैसा ही देखने को मिलेगा Mi 10T जैसा ही, यहाँ पे कोई भी चेंजेस हमें देखने को नहीं मिलेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लीजिए इसका प्रोसेसर की, तो इसके अंदर हमें प्रोसेसर भी वही देखने को मिलेगा जो कि Mi 10T के अंदर देखने को मिलता था, जो कि स्नैपड्रैगन 865 है, जो कि 5G processor है और एक सात एन एम टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है। तो यहाँ पे आपको जो परफॉर्मेंस है वो फ्लैगशिप लेवल की देखने को मिलेगी। फ्लैगशिप प्रोसेसर इसके अंदर जो लगाया गया है, तो परफॉर्मेंस वाली साइड से आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगी। आपको top of the line features देखने को मिलेंगे परफॉर्मेंस के साथ, बेस्ट प्राइस के साथ। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लीजिए इसके वेरिएंट्स की, तो इसके दो वेरिएंट्स एक्सपेक्टेड हैं, आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ और आठ जी बी रैम दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज के साथ। और जो स्टोरेज टाइप है वो U F S 2.1 की नहीं, यू एफ एस 3.1 की देखने को मिलेगी। तो इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस के साथ साथ closing speed, app opening speed, ये सब भी फास्ट देखने को मिलेंगे, क्योंकि read write speed U F S 3.1 की काफ़ी तेज़ है। तो यहाँ पे आपको इंटरनल्स भी काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पे बात कर ली जाए इसको ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो इसके अंदर हमें out of the box Android 10 ही देखने को मिलेगा एम आई यू 12 के साथ, लेकिन यहाँ पे एंड्रॉइड 11 की अपडेट भी जल्दी देखने को मिल जाएगी। और इसके अलावा यहाँ पे इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर की बात कर ली जाए तो बैक साइड पे नहीं देखने को मिलता, यहाँ पे साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलेगा, इसके पावर बटन के अंदर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो स्पीड है वो भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर की। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर ली जाए इस मोबाइल फ़ोन के कैमराज की, जहाँ पे इसका मेजर चेंज देखने को मिलता है mi 10T से। फर्स्ट यहाँ पे जो कैमराज हैं फ्रंट साइड पे वही देखने को मिलेगा, 20 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर। बैक की बात करें तो यहाँ पे चीज़ें चेंज होती हैं, जहाँ पे जो मेन सेंसर है वो हमें 108 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाएगा, सैमसंग का सेंसर होने वाला है। तो यहाँ पे आपको जो पिक्चर्स हैं वो काफ़ी वाइड यानी कि अच्छी देखने को मिलेंगी, जो क्योंकि एक वाइड एंगल सेंसर है। और इसके अलावा यहाँ पे शार्पनेस आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा सेकंड सेंसर वही 13 मेगापिक्सल का है, ऑटो वाइड लेंस, और थर्ड लेंस 5 मेगापिक्सल का जो मैक्रो सेंसर है वो देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे ट्रिपल कैमरा सेटअप है, यहाँ पे सिर्फ मेन सेंसर चेंज किया गया है प्रो मॉडल में, बाकी सारे ही कैमरास फीचर्स वगैरह वही देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे 8K की सपोर्ट भी आपको देखने को मिल जाएगी, 960 FPS के जो स्लो मोशन हैं उसकी सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे बात कर लीजिए इसके कलर्स की, तो इसके तीन कलर्स देखने को मिल जाएंगे, एक कॉस्मिक ब्लैक, लूनर सिल्वर और जो एरोला ब्लू है वो देखने को मिल जाएगा, और तीनों ही कलर्स काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा 9.33 mm की थिकनेस देखने को मिल जाएगी और 216 ग्राम का इसका, इसका जो वेट है वो देखने को मिलेगा। तो थोड़ा हैवी देखने को मिलता है। यहाँ पे बैटरी बड़ी लगाई गई है, इसके अंदर जो बैटरी है वो हमें वो 5000 mAh की देखने को मिलेगी, जो कि स्टैंडर्ड है आजकल के लिहाज से। जिसके साथ साथ हमें टाइप सी की कनेक्टिविटी और 33 वाट की फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिलेगी। तो बैटरी वाली साइड से भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगी। तो कंप्लीट हो गई स्पेसिफिकेशन इसकी mi 10T Pro की। तो कोई भी मिसिंग है आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। और बात कर लीजिए यहाँ पे इसकी प्राइस की, तो इसकी जो प्राइस एक्सपेक्टेड है वो 80,000 है, यानी कि अंडर 80,000 इसको लॉन्च किया जा सकता है, जो कि ठीक है प्राइस। यहाँ पे कैमराज यहाँ पे अपग्रेड किया गया है, मेन सेंसर, तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो वेरिएंट है वो भी अपग्रेड किया गया है, तो इतनी प्राइस इसके ऊपर जा सकती है। बाकी आपके इसके बारे में क्या ओपिनियंस हैं नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और बात कर लीजिए यहाँ पे इसके लॉन्च की, तो इसका जो लॉन्च है मे बी लाइटर वेरिएंट के साथ ही कर दिया जाए या फिर लाइटर वेरिएंट के एक दो हफ्ते बाद किया जाए। जहाँ तक मेरा ख्याल है इसको लाइटर वेरिएंट के साथ ही लॉन्च कर दिया जाएगा, क्योंकि इतने कोई डिफरेंसेस नहीं देखने को मिलते इसके mi 10T के साथ, तो इसका अलग से लॉन्च नहीं बनता, इसको उसके साथ ही लॉन्च कर दिया जाएगा। तो बस ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं, मुझे पहली दफ़ा देख रहे थे तो चैनल को Subscribe कर देना और साथ ही बेल आइकन को दबा देना, ताकि जब भी कोई इस तरह की न्यू वीडियो आए आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो बस मिलते हैं आपकी नए वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।